windows में फोल्डर शेयर करने के मैं तीन तरीके बताऊंगा। पहला, सिंपल शेयर जिसको कोई भी एक्सेस कर सकता हो। दूसरा, जिसको ओनली अलाउड यूजर के थ्रू ही एक्सेस किया जा सकता है। और तीसरा, हिडन, इसको वो एक्सेस कर पाएंगे जिनको उस फोल्डर का नाम पता हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप और आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल Techno Puraan में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले हम लोग सीखते हैं सिंपल शेयर कैसे करना है फोल्डर को। आ, वैसे मैं ये विंडोज़ 7 यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन विंडोज़ एक्सपी से लेके विंडोज़ 10 तक सेम ही मेथड है फोल्डर को शेयर करने का। सो, चलते हैं अपने computer पे and then press Windows key plus letter E key ताकि uh, हमारा जो ड्राइव्स है वो खुल जाए, या फिर open by double clicking on my computer icon या फिर this PC icon. Windows 10 है तो दिस पीसी होगा, ठीक है। नाउ ड्राइव डी में चलते हैं and create a folder by pressing control plus shift plus N letter और by right clicking and then new then folder. अब हम फोल्डर को सेलेक्ट करते हुए राइट क्लिक करेंगे एंड फिर शेयरिंग टैब में चलेंगे। यहाँ एडवांस शेयरिंग में अब शेयर दिस फोल्डर पे क्लिक करेंगे। नाउ परमिशन पे अब जो भी यहाँ दिख रहा है ये इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से अगर मुझे इस शेयर फोल्डर को फुल एक्सेस देना है तो फुल कंट्रोल पे क्लिक करेंगे और अगर रीड ओनली रखना है तो रीड ओनली पे क्लिक करेंगे। अब चलते हैं कि आ, कौन सा यूजर के द्वारा ये शेयर फोल्डर एक्सेस होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एवरीवन किया हुआ है, मतलब कि इस पीसी के जितने भी यूजर हैं वो सभी इस फोल्डर को एक्सेस कर सकते हैं थ्रू नेटवर्क दूसरे computer से। मैं इसका प्रैक्टिकल सेकंड पार्ट में करके दिखाऊंगा। अभी मैं नॉर्मल शेयर करके दिखाता हूं, ठीक है। So now just apply and okay. अब तो हमारा जो है फोल्डर वो शेयर हो चुका है। नाउ अब चलते हैं नेटवर्क आइकन पे, जो कि नोटिफिकेशन एरिया में होता है। मेरे पीसी वाईफाई से कनेक्टेड है तो वाईफाई का साइन दिख रहा है, उस पर राइट क्लिक करेंगे एंड सेलेक्ट करेंगे open network and sharing centre. यहाँ पे चेंज एडवांस शेयरिंग सेटिंग पे चलेंगे। अब बोथ टैब यानी होम और work as well as public में दोनों में सभी को ऑन कर देंगे एक्सेप्ट पासवर्ड प्रोटेक्शन, क्योंकि हमें सिंपली फोल्डर को शेयर करना है तो पासवर्ड प्रोटेक्शन ऑफ करके सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे and just restart the PC. Now अपने computer का आईपी जान ले by clicking Windows key plus R and in run dialog box type N C P A dot C P L and hit enter. अब कनेक्टेड एडाप्टर पे राइट क्लिक करके स्टेटस डिटेल्स, यहाँ पे आपको अपने computer का आईपी दिख जाएगा। सो, अब चलते हैं दूसरे computer पे एंड uh, जो कि इसी इसी नेटवर्क पे है, उस पर टाइप करते हैं। सेम प्रोसेस है, विंडो आर प्रेस करके बैक स्लैश डाल करके दो एंड आईपी लिखेंगे उस computer का जिसको एक्सेस करना है, ठीक है।
तो आप देख सकते हैं शेयर फोल्डर दिख रहा है विथ फुल कंट्रोल। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताने जा रहा हूं जिसमें कि ओनली अलाउड यूजर ही उस पर्टिकुलर फोल्डर को एक्सेस कर पाएंगे। तो चलते हैं उसी फोल्डर पे और राइट क्लिक करते हैं, फिर प्रॉपर्टीज पे चलते हैं, फिर sharing tab, advance sharing, share folder पे क्लिक करने के बाद परमिशंस, यहाँ पे ग्रुप और यूजर नेम में जहाँ पे एवरीवन लिखा हुआ है उसको आप हटा करके जिस यूजर को अलाउ करना है उस यूजर को आप सर्च करना है नाम के हिसाब से, ठीक है, और फिर परमिशन उसको दे देना है पूरा, और फिर अप्लाई और ओके कर देना है, ठीक है, बस इतना ही करना है। ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप ये है कि फिर से हम नोटिफिकेशन एरिया पे जाएंगे जहाँ पे, अ, हमारा नेटवर्क आइकन दिख रहा था, जैसे मेरा वाईफाई था तो वाईफाई दिख रहा था, वहाँ पे जाके राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद अगर विंडोज 7 है तो आपको दिखेगा open network and sharing centre, अगर विंडो 10 है तो दिखेगा open network and internet setting, ठीक है। अ, मैं वैसे विंडोज 7 यूज़ कर रहा हूँ तो वो मुझे दिखेगा नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर, तो उस पर क्लिक करेंगे। वहाँ पे क्लिक करने के बाद चेंज एडवांस्ड शेयरिंग सेटिंग पे चलेंगे, ठीक है। ये विंडो 10 में भी आपको दिख जाएगा चेंज एडवांस शेयरिंग सेटिंग। यहाँ पे हम लोग चलेंगे पासवर्ड प्रोटेक्शन पे, उसको जा करके इनेबल कर देंगे, ठीक है। उसके पहले, ये सब करने के पहले हम जिस यूज़र से हमको उस फोल्डर को एक्सेस करना है उसमें पासवर्ड पहले लगा लेंगे, ठीक है। फिर सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। अब चलते हैं दूसरे पीसी पे और इस, अ, पीसी, अ, का जो फोल्डर जिसको हमने शेयर किया था उसको एक्सेस करने की कोशिश करते हैं। सेम वही प्रोसीजर है, विंडो आर प्रेस करेंगे, बैक स्लैश देंगे दो और आईपी लिखेंगे उस computer का जिस computer को एक्सेस करना है। आप देख सकते हैं कि ये यूज़र नेम और पासवर्ड मांग रहा है, ठीक है। सबसे पहले मैं उससे एक्सेस करूंगा जिसको मैंने परमिशन नहीं दिया है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एक्सेस करने के बाद यूजर नेम उसका लिखेंगे और पासवर्ड लिखेंगे। एक्सेस करने के बाद मुझे वो फोल्डर शेयरिंग सेंटर जो मैंने शेयर किया था फोल्डर, वो फोल्डर खुल नहीं रहा है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, एक बार इस पीसी को रीस्टार्ट करता हूँ। रीस्टार्ट करने के बाद मैं फिर से एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ। तो जब मैं दोबारा एक्सेस करूंगा तो मैं उस यूजर का डिटेल डालूंगा जिसको मैंने परमिशन दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि ये फोल्डर अब फुल्ली कंट्रोल एक्सेस हो रहा है। अब चलते हैं तीसरे तरीका, यानी कि हिडन शेयर फोल्डर कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये भी बहुत ही सिंपल है। फर्स्ट शेयर फोल्डर पे राइट क्लिक करेंगे, शेयरिंग टैब में एडवांस शेयरिंग में चलेंगे and click share this folder. अब शेयर नेम पे हम नेम के आगे और पीछे डॉलर का साइन लगाएंगे। Now give permissions according to your need and apply and okay. मतलब कि जो जो आपको परमिशन देना हो, चाहे यूजर ऐड करना हो, कुछ भी करना हो, वो आप कर लो। लेकिन अगर आपको हिडन उस फोल्डर को, शेयर फोल्डर को हिडन रखना है, बस नाम के आगे और पीछे डॉलर साइन लगा लेना है। अब चलते हैं दूसरे पीसी पे, इसको एक्सेस करके देखते हैं इसको एक्सेस कैसे करना है। थोड़ा सा डिफरेंस है ये। विंडो एंड आर प्रेस करना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो है बैक स्लैश दो देना है, उसके बाद आईपी लिखना है computer का, फिर एक बैकस्लैश देना है, उसके बाद शेयर फोल्डर का नाम विथ डॉलर साइन, मतलब आगे भी डॉलर रहेगा और पीछे भी रहेगा, ठीक है ना। नाम जो आप लिखो, जैसे आपने नाम दिया था वहाँ पे शेयर फोल्डर पे, सेम उसी तरीके से नाम यहाँ भी देना है। तो आप देख सकते हैं ये फोल्डर दिख रहा है, बट मैं आपको नॉर्मल, अब ये तो एक्सेस करके मैंने आपको दिखा दिया कि हिडन फोल्डर कैसे एक्सेस होता है। अब मैं आपको नॉर्मली एक्सेस करके दिखाता हूँ, आप देख पाएंगे कि आ, मुझे वो फोल्डर दिख ही नहीं रहा है जो मैंने वहां से शेयर किया था। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर कहीं कोई प्रॉब्लम आती है या फिर कोई सवाल है आपका तो कमेंट में ज़रूर पूछें। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।